नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। देवगुरु बृहस्पति वक्री हो रहे हैं, तो सिंह राशि पे इसका क्या प्रभाव पड़ेगा देखेंगे, समझेंगे। और अगर आप सिंह राशि वाले हैं मत छोड़िएगा, आखिरी तक देखिएगा, या जिनका सिंह लग्न है वो भी। चलिए, अब देवगुरु बृहस्पति अब वक्री हो रहे हैं, तो पहले ये जान लें कि जब वक्री जब नहीं थे अप्रैल के बाद से, तो क्या सिंह राशि वालों को फल मिला, उसे हम जान जाएंगे तब तो देखेंगे ना कि आगे अब वही आगे क्या करेंगे जब वक्री हो रहे हैं। चलिए देखते हैं। पंचम घर के स्वामी बन गए धनु राशि के स्वामी गुरु, अष्टम घर के भी स्वामी बन गए मीन राशि के स्वामी बृहस्पति। लेकिन अब ये है राहु के साथ, ये है राहु के साथ, तो कहीं ना कहीं देवगुरु बृहस्पति दिक्कत में पड़े। राहु किसी को नहीं छोड़ता। हाँ, अगर कोई गुरु बहुत ज़्यादा ही मजबूत हो, बहुत ज़्यादा अनुभवी हो, बहुत ज़्यादा उसमें हो, तब तो उसके शरण में कोई भी आए उसे बदल देते हैं। जैसे कि गौतम बुद्ध अंगुलीमाल जैसे डाकू को भी बदल दिए, वो उनके शिष्य बन गए। तो गुरु पे डिपेंड करता है, लेकिन गुरु यहाँ पे अभी मजबूत नहीं है, तो शिष्य गुरु पे ही हावी पड़ गया है। तो मतलब गुरु जिन जिन घर के स्वामी हैं, जहाँ जहाँ उनका महत्व है, उसको राहु ले लिया या उसको नुकसान दिया। तो पंचम घर पे, पंचम घर को राहु प्रयास करेगा नुकसान देने को, ठीक है। तो होगा क्या, अभी तक 22 अप्रैल बाद से, 22 अप्रैल के बाद से बहुत से लोग सिंह राशि वाले, लगन वाले गलत डिसीजन की वजह से पछता रहे हैं। गलत डिसीजन लिए होंगे और पछतावा कहीं ना कहीं हो रहा है, ये हो रहा होगा। बहुत से सिंह लगन के या सिंह राशि के जातक देखिएगा, आपने कुछ गलत डिसीजन 22 अप्रैल के बाद से लिया है जिसका आपको पछतावा देखने को मिल रहा होगा। कुछ इस तरह की कंडीशन बन भी रहा होगा आपके साथ, ठीक है, झेल रहे हैं अभी तक आप या। और अष्टम घर के भी स्वामी, तो अष्टम घर का मतलब ही क्या होता है कि कोई आपको परेशान या दुश्मन आपके ऊपर हावी हो रहा है, दुश्मन आपको परेशान कर रहा है, या स्वास्थ्य को लेके भी देखा जाता है। कुछ ऐसी चीज़ें ना जो आपको मृत्यु तुल मृत्यु के समान कष्ट दे रहा है, या कोई आपकी लाइफ में आ गया है जिसके जाने के बाद आपको बहुत दुख हो रहा है, या वो आपके लाइफ से जाने वाला है, अचानक से कुछ आपको लाइफ में मिला लेकिन वो अचानक जा रहा है, कुछ इस तरह के इस तरह कंडीशन कुछ आपके साथ बन रहा होगा। हाँ, अगर आपके खुद के कुंडली में बृहस्पति मजबूत है, खुद के कुंडली में, तो तो फिर अलग बात है, तो शायद ऐसा ना हो। लेकिन खुद के कुंडली में अगर नहीं है तो बिल्कुल आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि कहीं ना कहीं दिक्कत, कहीं ना कहीं परेशानियां जरूर आपको देखने को मिल रहा होगा। ठीक है, मजबूत मतलब कि आपके खुद के कुंडली में गुरु तीन चार पाँच छः नौ बारह नंबर में होंगे। जैसे यहाँ पे गुरु हैं, यहाँ पे एक नंबर लिखा है, तो आपके खुद के कुंडली में तीन चार पाँच छः नौ बारह नंबर में अगर होंगे तो शायद दिक्कत ना हो। लेकिन जिनके गुरु राहु के साथ खुद की कुंडली में हो, शनि के साथ खुद के कुंडली में, मंगल के साथ खुद के कुंडली में हो, तो उनको दिक्कत जरूर हो रहा होगा। आप कमेंट करिएगा गुरु आपके किन के साथ हैं और क्या दिक्कत आपको हो रहा है, कमेंट करके बताइएगा। दशा देखा जाए, दशा अगर आपका गुरु गुरु या राहु का राहु का हाँ राहु का दशा चल रहा होगा तो दिक्कत आपके साथ हो रहा होगा, कमेंट करके बताइएगा। तो ये कंडीशन हो गया। अब आगे क्या करेंगे, देखिए अब बृहस्पति और कमजोर हो रहे हैं, अब और कमजोर हो रहे हैं, तो जो बहुत से जातक बचे हुए होंगे, मतलब मान के चलिए चालीस चालीस पचास परसेंट जातक singh rashi या सिंह लग्न के बचे हुए अंग होंगे अभी तक, उनको शायद ये दिक्कत ना देखने को मिला हो, लेकिन अब ये उनको दिक्कत देखने को मिलेगा। तो आप देखेंगे कि आपके साथ कुछ ऐसा कंडीशन बन रहा होगा, कुछ ऐसा चीज़ें हो रहा होगा ना कि आपको अब डिसीज़न लेना पड़ेगा। या तो आप बहुत कंफ्यूज हो गए, या तो कुछ आपके साथ दो तरफा लाइन है, इधर का भी इधर का तरफ है, अब आपको डिसीज़न लेने के कंडीशन अब आपको बन रहा होगा। जैसे आप डिसीज़न लेंगे वो डिसीज़न गलत हो जाएगा। तो singh rashi वाले डिसीज़न बड़ा सोच समझ के लीजिएगा, नहीं तो दिक्कत, नहीं तो प्रॉब्लम आपको बढ़ने वाला है। और अष्टम घर के स्वामी हैं, तो आपको जो अचानक से मिला है लाइफ में ना, उसका संकेत अब आपको मिल जाएगा कि वो अब आपके लाइफ से जाने वाला है। जो भी अचानक आपको चीज़ मिला होगा उसका आपको देखिएगा, या आपके लाइफ में कोई आया होगा या कोई आई होगी, तो उसके भी लड़ाई झगड़े शुरू हो गए होंगे, उसके भी जाने का आसार आपको, कुछ भी अचानक आपको मिला होगा या कुछ अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा, वो प्रॉफिट अब चला जाएगा। अचानक कुछ भी मिला है आपको, अब वो जाने के कगार पे है, अब वो जाने वाला है, अब वो चला जाएगा, ऐसा पूरा पूरा आसार दिखाई दे रहा है। तो ये सब होगा। और गुरु अगर आपके तीन चार पाँच छः नौ बारह नंबर में तो शायद ना हो, या आपके कुंडली में गुरु बहुत मजबूत होंगे तो ना हो, लेकिन मैक्सिमम लोगों के साथ ये सब दिक्कतें होना ही होना है। गुरु अगर राहु के साथ, शनि के साथ, मंगल के साथ आपके खुद के कुंडली में तो दिक्कत होगा। दशा आपका राहु का चल रहा होगा तो दिक्कत होगा।
गुरु अगर तीन, चार, पाँच, छः, नौ, बारह में होंगे तो शायद ना हो, क्योंकि वो मजबूत स्थिति में रहेंगे उस नंबर में। लेकिन जिनका नहीं है उनको तो दिक्कत होने वाला है। तो कमेंट करके बताइएगा कि इनको ऐसा महसूस हो रहा है। बाकी आपके खुद के कुंडली में गुरु कैसे बैठे हैं, कहाँ बैठे हैं, कैसा स्थिति है, मजबूत है, कमज़ोर है, क्या है, वो सब डिपेंड करता है आपके खुद के कुंडली का। तो दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके आप मेरे से समय लेके, दक्षिणा दे के आप कुंडली दिखवा सकते हो। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।